जब ये लॉगिन आईडी पासवर्ड शायद दे रही थी तब देहद्राई ने भी बताया था कि आप मत दीजिए, ये गलत है।
कोई इस तरीके की गलत चीज़ें करता है जो अनएथिकल है तो उस मामले में सुनवाई कार्रवाई होनी चाहिए।
उनको उनको फ्रॉड केस में फंसाया गया। मेरे हिसाब से तो फ्रॉड केस है।
ये सप्रेस विपक्ष की आवाज़ को सप्रेस करने की ये साजिश है सत्ता पक्ष की तरफ से, ये बहुत कंडेम करने वाली चीज़ है।
ये एकदम गलत है क्योंकि वो दुबई में रहते हैं और वहाँ पर इन्होंने अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड दिया, ये तो देशद्रोह हो सकता है।
नमस्कार, मैं हूं राशिद और आप देख रहे हैं वनइंडिया हिंदी। tmc सांसद महुआ मोइत्रा का मामला इस वक्त चारों ओर छाया हुआ है। उनकी सदस्यता चली गई है और इसको लेकर हंगामा मचा हुआ है। जहां एक ओर उन्हें लेकर खूब बयानबाजी हो रही है, वो अपने दावे पेश कर रही हैं कि बिना जांच के सदस्यता चली गई और मैं लड़ती हूँ, लड़ती रहूँगी। लेकिन इस पूरे मामले पर जनता क्या सोचती है ये देखते हैं कि आखिर किस तरह उनका मामला चला, कैश फॉर क्वेरी का हो या फिर उनके पूर्व पार्टनर का हो, जिस तरह से जिन सबूतों को लेके, आरोपों को लेके ये कार्रवाई की गई। लेकिन अब इस पर आम लोगों का क्या कहना है आइए जानते हैं। सर, क्या नाम आपका?
कुणाल नाम है मेरा सर।
कुणाल जी, महुआ मोइत्रा की सदस्यता चली गई है और इस पर सबसे पहला सवाल, इस पर क्या सोचते हैं उनकी सदस्यता जाने पे?
जी, भारतीय संसद विचार विमर्श और सवाल पूछने का मंच है और हम देख क्या रहे हैं विगत कुछ महीनों से कि जो लोग सवाल पूछ रहे हैं संसद में सत्ता पक्ष से, उनके वॉइस को सप्रेस करने के लिए या तो उनकी सदस्यता रद्द की जाती है या अन्य हथकंडे अपनाए जाते हैं ताकि उनकी आवाज़ को रोका जा सके, वो अडानी पे सवाल ना पूछ सके।
हम्म।
तो ये सप्रेस, विपक्ष की आवाज़ को सप्रेस करने की ये साजिश है सत्ता पक्ष की तरफ से, ये बहुत कंडेम करने वाली चीज़ है। आ, हमारी संसद, वहाँ सवाल पूछे जाएंगे, हमेशा पूछे जाएंगे।
नहीं, अगर सवाल कोई पूछता है तो ये तो अच्छी बात है ना, अगर सवाल नहीं उठेंगे तो फिर जनता चुनेगी क्यों नेताओं को?
बिल्कुल सवाल पूछे जाने चाहिए। और महुआ मोइत्रा हमारी देश की बहुत प्रतिभाशाली सांसद है, वो हमेशा डिस्कशंस में हिस्सा लेती हैं, हम उन्हें देखते हैं, टीवी पे देखते हैं और और उनका उनका ये बहुत दुर्भाग्य दुर्भाग्यवश है कि उनका सांसदी चली गई।
लेकिन उन पे एक आरोप लगा है, उन पे आरोप लगा है कैश फॉर क्वेरी का, कि सवाल जो पूछती हैं वो पैसे लेके पूछती हैं। इस पर आपका क्या कहना
ये ये सरकार अलग अलग हथकंडे अपना के कैसे भी उनको सांसदी हटाने के लिए, आपने सेम राहुल गांधी जी को देखा था, उन्होंने कोर्ट में केस चलवा के और फिर से उन उनकी भी सदस्यता रद्द की गई थी, फिर वापस बहाल हुई, ठीक।
है? जी। हम्म।
फिर महुआ मोइत्रा को मैं कहूँगा उन्हें कोर्ट में जाना चाहिए, उनको ये ये जो है सांसदी रद्द करने का जो मामला है उसको चैलेंज करना चाहिए कोर्ट को।
ये डेफिनेटली कोर्ट में तो वो जाएंगी, लेकिन राहुल गांधी का मामला जो था वो अलग बयानबाजी का था।
लेकिन इंटेंशन उनका सेम ही है, सत्ता पक्ष का इंटेंशन सेम है, अलग अलग मामलों में किसी न किसी तरह से विपक्षी सांसदों की आवाज़ को सप्रेस किया जाए, उनको बोलने ना दिया जाए, यही
अच्छा, कितनों के करेंगे? इंडिया गठबंधन में बहुत से नेता है, मतलब ये दिखा के ये सत्ता पक्ष जो है वो ये दिखाना कि कोई भी अगर आवाज़ उठाएगा उसे ऐसे दबा दिया जाएगा, तो कहीं इंडिया गठबंधन को दबाने की कोशिश हो रही है?
आ, इंडिया गठबंधन एक नाम है, आ, बात तो ये है कि वो विपक्ष की आवाज़ दबाना चाहते हैं, वो जो उनके अपोजिशन की जो वॉइस है उसको सप्रेस करना चाहते हैं।
जी।
ये ये बहुत दुख की बात है। सत्ता पक्ष को मौका दिया जाना चाहिए कि सत्ता पक्ष को मौका देना चाहिए विपक्षी सांसदों को अपनी बात रखने के लिए।
हम्म
हमने पहले भी संसद के डिस्कशंस देखे हैं, यूपीए का गवर्नमेंट देखा है, इसके पहले भी और सांसद चला है, बहुत बड़े बड़े विचार विमर्श, ऐसी ऐसी कार्रवाई ऐसी पहली बार हम लोग ये कर रहे हैं।
हम्म लेकिन ऐसी कार्रवाई नहीं देखी होगी आपने। मैम क्या नाम आपका?
भावना।
भावना जी, ये जो महुआ मोइत्रा का जो मामला चल रहा है, जिस तरह से उनकी सांसदी अब चली गई है और वो अभी भी अपने दावे पर अड़ी हैं कि मैं लड़ती हूँ और लड़ती रहूंगी, बिना जांच के ये सब हुआ है, क्या सोचते हैं उस पर?
देखिए, बिना जांच के तो ऑब्वियसली नहीं हुआ है।
हम्म
महुआ मोइत्रा ऑलरेडी ये चीज़ एथिक्स कमेटी के सामने एक्सेप्ट कर चुकी है कि हाँ मैंने लॉगिन पासवर्ड की दिया था। आपने लॉगिन पासवर्ड दिया है, आप ऑलरेडी एक गलत चीज़ तो आप पहले ही कर चुके हो।
हम्म
एंड आपको पता भी होगा कि दर्शन हीरानंदानी ने उस टाइम पे एक एफिडेविट जारी करके ये बताया भी था कि हाँ इकसठ जो सवाल है उसमें से पचास उसने मेरे ही कहने पे पूछे हैं और मैंने ही पैसे दिए थे, उन्होंने सारी चीज़ों को कबूल कर लिया था।
हम्म
ठीक है, ऑल्दो मैं ये चीज़ मानती हूँ कि हम इसको पूरी तरीके से सोल्यूशन नहीं मान सकते कि उनकी लोकसभा की सांसदी को अगर हम इसे एक्सपेल उनको कर दिया, पूरी तरीके से सोल्यूशन नहीं है।
हम्म
बट हाँ, कोई इस तरीके की गलत चीज़ें करता है जो अनएथिकल है तो उस मामले में सुनवाई कार्रवाई होनी चाहिए।
हम्म
बाकी let's see, Mahua Moitra accept तो किया है उन्होंने कि हाँ मैंने लॉगिन पासवर्ड दिया था, जो ऑलरेडी अनएथिकल वो चीज़ें कर चुकी हैं, अब उन्होंने पैसे लिए हैं नहीं लिए हैं वो फिर भी एक जांच का विषय बनता है। Let's see इसमें आगे क्या होता है।
अनएथिकल चीज़ें और भी थी, जब जिस तरह से रमेश बिधूड़ी ने पार्लियामेंट में जैसे बोला था ना, लैंग्वेज यूज़ करी थी, उन पर कोई एक्शन नहीं हुआ था अभी तक।
देखिए, मेरा जो कहने का मतलब वो यही है कि जो भी अनएथिक अनएथिकल चीज़ें होती हैं, चाहे वो आप कैश फॉर क्वेरी का मामला हो, चाहे वो किसी आ, महिलाओं को लेकर कुछ भी गलत शब्द शब्दों का इस्तेमाल करना हो, या फिर बाकी और भी चीज़ें हों, इस तरीके की अगर अनएथिकल चीज़ें होती हैं पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट से बाहर, जो हमारे संविधान और हर चीज़ के खिलाफ है, तो कार्रवाई तो होनी चाहिए, ठीक है।
हम्म हम्म
लेकिन सिर्फ इस तरीके की कार्रवाई करना कि लोकसभा से उनको हटा दिया है, ये कर दिया, इसको हम सिर्फ सोल्यूशन नहीं मान सकते हैं।
लेकिन ये तो वो है ना कि अगर वो इंडिया गठबंधन के साथ है उस पर आपने कार्रवाई कर दी, और अगर वो bjp में है तो उस पर कोई आँच नहीं आई।
नहीं, bjp पे भी होनी चाहिए, लेकिन मैं मैं सपोर्ट नहीं कर रही हूँ, ठीक है।
हम्म
bjp हो, tmc हो, कांग्रेस हो, या कोई भी दल का कोई भी नेता हो, जो अनएथिकल चीज़ें करता है, कार्रवाई तो उसके ऊपर होनी चाहिए। मेरा कहने का मतलब ये है, अनएथिकल कुछ भी हो।
ओके सर क्या नाम आपका?
शुभम।
शुभम जी, किस तरह देखते हैं आप इस मामले को, महुआ मोइत्रा के मामले को?
अब देखिए, महुआ मोइत्रा ने तो वो खुद ही संसद में सभी के सामने, मतलब ओम बिरला जी के सामने उन्होंने स्वीकारा था कि मैंने लॉगिन पासवर्ड दिया था उन्हें दर्शन हीरानंदानी को।
हम्म हम्म
और उन्होंने ये भी कहा था कि आ, मैं tmc से आती हूँ और मेरे जितने भी मतलब साथी हैं और जितने भी मेरे सपोर्ट करने वाले हैं वो बांग्ला हैं।
हम्म।
तो उन्हें वो बांग्ला में जो है वहाँ पर क्वेश्चंस टाइप करने होते हैं, उनके लॉगिन आईडी पासवर्ड जो भी उनका आ, अंदर का जो भी होगा सिस्टम, वहाँ पर उनको हर एक हर एक बारी उनको जो है वहाँ पर क्वेश्चन डालना होता है। उसके बाद ओटीपी आता था इनके पास। तो इन्होंने साफ स्वीकारा है कि हाँ कि मैंने उन्हें अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड दिया है उन्हें यूज़ करने के लिए, लेकिन ये एक तरीके से आप कह सकते हैं कि एकदम गलत है क्योंकि वो दुबई में रहते हैं और वहाँ पर इन्होंने अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड दिया, ये तो देशद्रोह हो सकता है कि वो इनके खिलाफ कुछ भी कर सकते हैं।
अच्छा। हम्म, बिल्कुल।
वो भी आप संसद जैसे इतने बड़े मतलब जहाँ पर सारे दलों के नेता बैठते हैं, मैं नेता देने, हाँ ये तो राष्ट्रद्रोह हो सकता है।
नेता बैठते हैं, लॉगिन पासवर्ड देते हैं आप,
तो वहाँ पर इन्होंने ये बहुत गलती किया कि ये दे दिए वहाँ पर अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड, जहाँ पर इन्होंने क्वेश्चन अपलोड करवाएं। जैसा बोला जा रहा पचास साठ क्वेश्चंस जो हैं वो दर्शन हीना हीरानंद, हाँ उन्हीं के थे।
साठ में से पचास क्वेश्चन उन्हीं के थे।
तो इसी वजह से जो है इन पर ये कार्रवाई हुई है और इनकी जो सदस्यता है उसे रद्द कर दी गई है। आ, मुझे लगता है कि आ, इस पर थोड़ी और कार्रवाई होनी चाहिए थी और जांच पड़ताल और अधिक करना चाहिए था, क्योंकि इन्होंने खुद स्वीकार लिया था कि हाँ मैंने जब लॉगिन आईडी पासवर्ड दे दिया है।
जांच का विषय है। हम्म
अब शायद हो सकता है कि इनके कोई सहयोग करने वाले नहीं हो जो हिंदी भाषी हो या फिर इंग्लिश राइटर हो, तो इसकी वजह से उन्होंने उनकी मदद ली हो।
हम्म
और उन्होंने ऐसा भी कहा कि मेरे कई सारे ऐसे दोस्त हैं जो काफ़ी अमीर हैं, और इस पर भी कई सारे सवाल उठे थे कि इनके घर को रेनोवेट कराया गया था, तो इस पर भी सीपीडब्ल्यू के ऊपर भी सवाल उठे थे कि ये भी भ्रष्टाचार हो गया, आ, मतलब उनसे गिफ्ट लिए गए हैं कई सारे कार्स और बंगलों की भी, ऐसे कई सारे जो ये सवाल आते हुए सामने आए हैं।
हम्म हम्म
तो अब देखिए, अब इनके तो सदस्यता रद्द हो गई है, अब इनके पास दो ही चार ऑप्शन है। अब कि चार महीने बाद जब लोकसभा इलेक्शन होगी तो फिर से ये अगर इनके बैठने का मौका मिल जाए, अभी तो इनके पास कोई चारा मुझे नहीं लग रहा है कि है।
हम्म फिर से बैठने का मौका मिलेगा। अच्छा अच्छा शुभम जी, मैं ये देखता हूँ कि जो जैसे जांच का विषय है, जो गलत करेगा उसके साथ होना चाहिए, लेकिन अगर हम जैसे और मामलों को देखें जांच के, जैसे अब ये इंडिया गठबंधन के नेता हैं, राहुल गांधी थे, उनके भी हो गया था, अब ये महुआ मोइत्रा है उनका भी।
उनकी भी गई थी सदस्यता।
लेकिन जैसे एक आचरण होता है संसद में जब हम बैठते हैं एक, ठीक है, उस जगह मैं फिर वही बात दोहराना चाहूँगा, रमेश बिधूड़ी जी ने भी ऐसे ही कहा था, उन पर कोई हुआ, मतलब जो काम संसद में बैठ के होता हो रहा है, अमर्यादित भाषा उन्होंने इस्तेमाल की।
हम्म नहीं, ये तो एकदम गलत है कि मतलब आप विपक्षी दल पे ही हमेशा आक्रामक हो रहे हैं और उन्हें ही बार बार उनकी सदस्यता रद्द कर रहे हैं।
और जी, और मैं केवल इसी को नहीं बल्कि मैं और मामले भी गिनाना अगर चाहूँ तो जैसे होते हैं कि उन पर अगर उन्हें थोड़ा नज़रअंदाज किया जाता है और अगर विपक्ष के नेता हैं तो उन्हें एकदम टारगेट किया जाता है।
जो भी है वो आपके सामने है कि अब उनकी सदस्यता रद्द हो गई है। अब उनके पास जो मौके हैं अब सभी के सामने कि भाई अभी वो रिव्यू के लिए अपील करे कि सुप्रीम कोर्ट में वो रिव्यू।
मौका है, सबको जाने का हक है।
और उनके जो रिलेशनशिप की बात चल रही थी देहद्राई के साथ, वो उन्होंने भी खुलासे किए इनके ऊपर कि इनके ऊपर बताया कि उनके साथ जब ये रिलेशनशिप में थी महुआ मोइत्रा, तो देहद्राई ने बताया कि इनकी कई बारी वो कॉल सुनी है जो हीरानंद नानी से बात हुई है, उन्होंने भी इस पर कहा है देहद्राई ने कि आ, उनकी स्पीकर पे बात किया करती थी, तो आ, मैंने कई बार उनकी बात सुने हैं और इन सब चीज़ों पे भी बोला है।
हम्म अच्छा,
जब ये लॉगिन आईडी पासवर्ड शायद दे रही थी तब देहद्राई ने भी बताया था कि आप मत दीजिए, ये गलत है, आ, इसका दुरुपयोग हो सकता है।
अच्छा, काफ़ी डिटेल में जानते हो आप मामला?
नहीं, बस ऐसे ही जब ये मामला सामने आया तो थोड़ा इसके बारे में रिसर्च कर लिया।
अच्छा।
तो।
अच्छा।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी कि देखिए उनको कार्रवाई ज़रूर करनी चाहिए, ठीक है। जो भी उनके साथ हुआ काफ़ी गलत हुआ, ठीक है। ऐसे और भी केसेस थे, राहुल राहुल गांधी केसेस में भी ये सब कुछ हुआ, पर ये चीज़ें गलत हैं, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए सांसद में अपने, और कार्रवाई ज़रूर होनी चाहिए इसके लिए, बस यही कहना चाहता हूँ।
हम्म। अच्छा सर, आपका क्या कहना है इस पूरे मुद्दे पर?
मेरा कहना यह है सर, अडानी जी का जो भी हुआ उस पे हमारे अनुराग गुप्ता नाम है हमारा।
जी। क्या नाम है आपका? अच्छा जी।
हमारे ये कहना है, जब भी कोई अपने सांसद में कोई आवाज़ उठाता है तो जो विपक्षी जो जो विपक्षी पार्टी होती है उनका क्या होता है कि उन लोग का पावर है और इनका पावर नहीं है, वो लोग दब जाते हैं।
हम्म।
सेम ऐसा ही केस इनके साथ भी हुआ, उनको उनको फ्रॉड केस में फंसाया गया। मेरे हिसाब से तो फ्रॉड केस है।
अच्छा
बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा।
जी। नहीं, अगर ये जैसे संसद में सवाल पूछने को लेके अगर किसी की संसद ही हटा, उसकी सांसदी हटा दें, ये कोई सॉल्यूशन है क्या?
हम्म। नहीं नहीं, ये बहुत गलत हुआ है उनके साथ। इस बात को तो हमने टीवी पे देखा है, हम रोज़ देखते हैं न्यूज़, पर ये चीज़ उनके साथ गलत हुई है।
हम्म।
ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि संसद में कई लोग सवाल उठाते हैं, अगर ऐसे लोग सवाल उठाने लगे उनके सदस्य उनकी सदस्यता ले जाए तो ये चीज़ सही नहीं है ना।
देखिए, ये कोई पहला मुद्दा नहीं है जो ऐसा ऐसा पहला है। इससे भी पहले उन्नीस सौ क्या शायद इक्यावन बावन में श्री मुदगल जी को लेकर एक मामला सामने आया था।
हम्म। अच्छा।
उसमें भी कार्रवाइयाँ हुई थी और उनको भी निकाला गया था, ऐसे उन पर भी कार्रवाई हुई थी। बाकी हाँ, ये चीज़ जैसे जो की जा रही है, इसमें कहना है कि मतलब रिपोर्ट आई उसके तुरंत बाद निष्कासन कर दिया गया उनका, तो इसको लेकर सवाल पैदा हो रहे हैं।
बीच में जांच होती है, इन्वेस्टिगेशन होता है कुछ?
हाँ, ये सब चीज़ें हैं, तो इसको लेकर विपक्ष का भी मतलब सवाल है, उस विपक्ष भी इस चीज़ को उठा रहा है मुद्दों को।
हम्म।
लेकिन देखा जाए तो इससे पहले 2005 में भी मामला ऐसे हुआ था, जो रिपोर्ट आई थी और सेम डे संसद में लगभग 10 सांसदों का निष्कासन कर दिया गया था।
कौन से पार्टी के थे वो?
अब वो पार्टी हम अभी नहीं ओपन कर सकते हैं, मतलब ये मामला ऐसा आया तो पहली बार नहीं।
अच्छा अच्छा।
बाकी रही जो बात हो रही है कि आईडी पासवर्ड देना, तो हाँ, वो गलत है।
हम्म। वो तो गलत है।
और ये कोई पहला मतलब अभी सदन में ही कल ही शायद एक जेडीयू के नेता हैं, उन्होंने भी ओपन किया, ओपनली बोला है लोकसभा स्पीकर के सामने कि हम पासवर्ड वगैरह हमारे पास नहीं, पीए के पास रहते हैं, और इवन क्वेश्चन तक जो है वो हमारे पीए तक का बनाते हैं, तो हम पूछते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
लेकिन इसके लिए अगर देखा जाए तो ये चीज़ जायज़ नहीं है। लेकिन जैसे पासवर्ड और ये हीरानंदानी का केस और महुआ मोइत्रा में पासवर्ड देना, एक बार को अगर हम मान भी लें कि पीए के पास चलो ठीक है, वो उनके असिस्टेंट्स हैं, उनका वो सपोर्ट करते हैं, देखते हैं काम बाहर, तो उनके पास हो सकता है थोड़ी देर के लिए मान भी लें, लेकिन ये इनका इनका कोई कोई पीए नहीं है वो, तो इनका कोई रिलेशन नहीं बनता है।
जी।
तो ये एक बिल्कुल कार्रवाई बिल्कुल कह सकते हैं और इथिकल सही नहीं है। बस ये है कि हाँ, टाइमिंग को लेकर थोड़ा सवाल हो रहा है कि तुरंत
अच्छा, थोड़ा जांच होना चाहिए, पूरा इन्वेस्टिगेशन चाहिए कि कहाँ कहाँ गलती है, कौन कौन इसमें देख।
बिल्कुल थोड़ा इसमें समय ले जान, लेना जान, लिया जाना चाहिए था।
हम्म।
तो कार्रवाई में तो बिल्कुल हुआ है, बाकी जैसे कि विपक्ष सवाल उठा कि विपक्ष को ही टारगेट किया जाता है।
वही मैं कह रहा हूँ कि इंडिया का जो गठबंधन है उसके अगर नेता हैं तो तुरंत एकदम जवाब एकदम कार्रवाई हो जाती है, लेकिन अगर हम देखें कि अगर कोई सत्ता पक्ष का नेता है तो उसकी बात को थोड़ा सा नज़रअंदाज किया जाता है या वैसा एक्शन नहीं लिया जाता जैसा कि लेना चाहिए।
देखिए, अब इस पर मैं कोई आरोप तो नहीं लगाना चाहूँगा, ठीक है, लेकिन ये चीज़ें तो रहती हैं कहीं ना कहीं, ठीक बिल्कुल।
कहीं ना कहीं दिखती है खैर।
बट ये है कि ऐसा कोई अगर विपक्ष के पास मामला है तो उसको सामने लाना चाहिए कि भाई अदर इंसान भी ऐसा, अदर सांसद भी ऐसा कर रहा है, उस पर अगर नहीं होता कैश फॉर क्वेरी मामला, अगर कोई ऐसा कर रहा है तो उस पर होना चाहिए बिल्कुल।
हम्म।
मुझे नहीं लगता कितनी जल्दी उसको नज़रअंदाज किया जाएगा अगर कोई ऐसा कोई मान लो bjp साइड से भी अगर कोई होगा।
चलिए, ये थी जनता की राय जो इन्होंने बताया कि जो महुआ मोइत्रा का मामला चल रहा है उस पर क्या होना चाहिए, जो फैसला इतनी जल्दी लिया है उनकी सांसदी चली गई है। बहरहाल अब ये मामला कोर्ट में जाता है, कहाँ जाता है और इस मामले में आगे क्या अपडेट आती है, महुआ मोइत्रा अपना बयान क्या देती हैं या फिर वो कौन सा कदम उठाती हैं, देखने वाली बात होगी। कैमरामैन हर्ष के साथ राशिद, वन इंडिया, नोएडा।